हेलो माई फ्रेंड्स वेलकम टू कॉमिक्स मैं लाइफ चैनल और आज हम आपके सामने ले जा गए आ रहे हैं रमन की एक शांदार कॉमिक्स रमन और रोलर स्केट क्या जमाना था बच्पन का क्या शांदार वो कॉमिक्स है आज तो आप तरश जाओगे अब नहीं दिख सकती लेकिन उस जमाने की बात यह लग थी रमन और रोलर स्केट चैनल पर फर्स टाम है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसी पुरानी यादों को ताजा करने के लिए चलिए शुरू करते हैं रमन और रोलर स्केट यह कवरप्रस्ट रमन यह है प्राण साब जो अब नहीं रह लेकिन यह हमें शांदार बेश कीमती तोफा दे गए जिन्होंने हमें करेक्टर दिये चार चौदरी रमन बिल्लू पिन की जो लोगप्री हो गए भारत में चार चौदरी की कॉमिक्स है और लेड़ी अपलोड है माई चैनल पर चार चौदरी की प्लेडिस में पढ़ सकते चली शुरू करते हैं रमन रोलर स्केट पहली कानी यह रोलर स्केट बड़ी तेजिस चलते हैं उस टाम कॉमिक्स पढ़ जाया करती थी तो हम उसे कोई ना कोई जुगार करके जोड़ी लेते थे किसी ना किस तरीके से पूरा करते थे अलग ही मज़ा था छोड़ते नहीं कॉमिक्स घर से जड़ा पानी प्याओं ओहो बचाओ ताजे इलाबादी अम्रोध सर्राट यह अरजेंट फाइलने रमन के घर दे आओं वो ने रप्टा देगा धड़ाक अगर एक भी कागज खोया तो अपने नोको नोकरी से बरकास समझो अगली कहानी आती है धून कर लाओ शान्तू शम्मी एक खुशकबरी है मैं मैट्नी शो के चार्ट टिकेट लाया हूँ सब लोग जल्दी से त्यार हो जाओ अभी फिल्म देखने चलेंगे अगली आती है सन्यास अरे रवन कहा जा रहे हो वो दुनिया सन्यास ले रहा है अगर हमारा प्यारत साथी हमें छोड़का चला गया तो हमारा क्या होगा उसे समझाता हूँ रवन तुम्हें सन्यास निलना चाहिए तुमारी बीवी है जो तरह तैसे तुमारे खाना पकाती है लेकिन कई दिनों से मुझे जली सड़ी रोटियां दे रही है पर मेरी बीवी तो मुझे रोटी दे रही आज कल मैं होटल में खाता हूँ सन्यास मतलो तुमारी अच्छी कासी नौकरी है लेकिन खुसर बॉक मुझे दिन में दस बाट डाटता है या तो कुछ में नहीं मुझे दिन में बीस बाट डाट पड़ती है मुझे पर बनिये गवाले वेपन वाड़ी का एक हजार कर जाया है मैंने इन लोगों का दस्यार देना है सच मुझे पता चला कि संसारे मुझे से भी जाद दुखी है मोगा सिंग मैं सन्यास नहीं लूँगा सन्यास तो मुझे लिना चाहिए ही ही पुलिस और रमन रमन घर में है खलीफा रमन के खर पुलिस है लगता है वह किसी मुझे ने फसक्या है सुब्रमाण्याम रमन के खर पुलिस गौरी शंकार अपने फ्रेंड रमन के खर पुलिस सारी भीड़ी गट्टी हो गई रमन तुमारे खर प्लिस क्यों आई है अरे ये तो मेरे बश्पन का दोस्ट पेक्टर राम लुभाया है 20 साल बाद मिलने आया है अगली आती है बीवी की नौकरी रमने खुशकबरी नौकरी के लिए मुझे एक इंटर्व्यू लेटर आया है वाह सचमुष ये तो सुनेरा चांस है जो तुमें मिला है मुझे इंटर्व्यू में जाना है तुम नास्त त्यार कर दो सचमुष तुम आमलेट कितना अच्छा मान लेते हो मेरे पीछे से बच्चों को त्यार करके स्कूल मत बेज देना मेले कप्ले दो देना घर में जाड़ू लगा देना अगर सारे बरतन धो कर किचिन में लगा देना खाना त्यार रखना फ्रिस साफ रखना अच्छे चलती हूँ मेरी साणिया प्रेस करके रखना ये भगवान मेरी बीबी को ये नौकरी ना मिले ही ही अगली आती है भुलक कर रहा मन कमली मेरा पर्स का है मुझे दफ्तर जाना है यह रहा तुमारा पर्स बस टॉप के रास्ते में इन्हें इधर दो क्या मैं बच्चा हूँ चिट्टी डलना भूल दाऊंगा चिट्टी हाथ में देखता हूँ हाथ में रखता हूँ और पहले से पोस्ट करता हूँ मैंने चिट्टी डल दिये बस आ गई टिकेट ओ चिट्टी के साथ मेरा पर्स भी लेटर बॉक्स में चला गया अगली आती है किदर देखें रमाने के स्त्री को देख रहा है धड़ाक ओहो पीछे मुड़कार किसी देख रहे थे बजार में सामने देखका चला करो धड़ाक तुम्हारा ध्यान का था यदि ऊपर देखका चलते हैं दुरगटना न होती बचाओ अगर नीचे देखका चलते हैं तो खुला मेल होल दिख जाता पता नहीं किस तरफ देखूं और किस तरफ ना देखूं अगर याती है रमन की टेलीफोन पर दिली का टेलीफोन प्रिवाग यतना खराब है कि फोन मिलाओ और तुम्हां जाकर मिलता है लो मैंने मिलाए था मंसुकलाल को और यहां दूसी तरफ से आवाज आ रिए किसी लड़की की इसे कहते हैं नसीबा वादा मंसुकलाल को मारू गोली जहां फोन मिला है उस लड़की से थोड़ी देर के लिए बात करो हेलो आपकी आवाज लतामंगेशन जैसी मदूर है आवाज आपकी बुरी नहीं है आप कहां से बोल नहीं है यही सदर खाना रोट के पब्लिक बूस से आजाओ उस हजीने से मिलने के लिए बुलाया है बहाज चलते है सर थाना रोट का पब्लिक टेलिफोन का है यही पांस ही है वह रही तुम्हारा इंतिजार कर रही है रवन जाओ बापरे क्या हुआ वह मेरी बीवी है अगली आती है बचत गुट्डू कहां जा를 हो स्कूल से आज हमारा सल्हाना इम्तिछार कर नतिजा निकला है मुझे रेपोर्ड कारड मिला है देखू तमारा रेपोर्ड कारड अरे गुट्डू तुम तो फेलो तुमारे मावा वह गुश्णा होंगे नहीं उल्टे वे खुश होंगे तुम फेलोगा है वे खुश्ट होंगे मैंने उसके 500 रुपे बचा दिये है उन्होंने वाइदा किया था कि यदि मैं पास हो गया तो वैं मुझे 500 रुपे की रेस साइकल खरीद के देंगे जोब उन्हें नहीं लेनी पड़ेगी ही ही अगली आती है फिल्म हम कौन सी फिल्म देखने जा रहे हैं इधर उधर किधर ये भी कोई फिल्म का नाम है कला फिल्मों के नाम के नाम ऐसे ही होते हैं कमली कला फिल्म को समझना हमारे बसकी बात नहीं है हरूची सुसाइटी में इस फिल्म की चर्चा है आलोज कोने से सदी की सर्वसे इस फिल्म बताया यही नहीं यूरोप के कई फिल्म मेलों में इसे गोल्ड मेडल जीते हैं पर सिनमावल तो खाली पड़ा है कला फिल्म है आम लोगों के लिए नहीं बलकि कुछ एक बुद्धी जीवों के लिए होती है फिल्म अच्छी थी चलो चलें अच्छी थी अभी आपने फिल्म देखी का है जो भी परदे पर दिखाय जा रहा था वै क्या था वै तो विग्यापन आये थे आगे बढ़ते हैं पतीख हो गया पुलिस टेशन मेरा पती खोग रहा है किसी रिष्टिदार के घर गया होगा लोटाएगा मैं सारे रिष्टिदारों के याँ देखाई इन कहीं नहीं मिला किसी दोस्तियार के याँ बैठा ताश खेल ला होगा सारे दोस्त के याँ फोन करके बूच लिया है सिभाई जी पिस्टार्ट करो इसके पती को ढूणना है सारा छे शेर छानवारा कहा गया वै सर उस उसलिये का एक आदमी देखा गया है कहाँ वे राशन की लाइन में खड़ा है ही ही अगली आती है नौकरी सुब्रमन नहीं तेरा मूँ के लटकावाए बॉस नहीं को नौकरी से निकाल दिया हम दूसरी से के नौकरी ढूणने जाता तो मैं कहीं भी जाने की जरूत नहीं है मैं जाकर अब इस बुट्टे से बात करता हूँ सर आप सुब्रमन को नहीं निकाल सकते वो इस कंपनी का पुराना और वफदार मुलाजम है वो आज तक दफ्तार लेट नहीं आया हमेशा काम को ठीक समय पर निप्टाता है उसके वेवार को किसी और को शिकायत नहीं है उसकी लगाना और मैनस से कंपनी को लाखों का फाइदा हुआ है बदले में आपने यह नाम दिया कि उस गरीब को नोकरी से निकाल दिया बखवास कर चुके है सुनो कंपनी ने दो में से एक को निकालना है तुम्हे है सब्रमान्नम को सब्रमान्नम फिक्ष ना करो तुम्हें कहीं इस से भी बढ़िया नोकरी मिल जाएगी अगली आती है एथलीट खलीफा क्या बात है आज कल मोगा सिंग दिखाई नहीं देता वो वहाँ बैठा है उस पर एथलीट बनने का भूस सवार है जिमनेज्म रवन किसी खेल में मुझे काम्यावी नहीं मिल लई काफी देर से डबल बार मान करनी कोश्क कर रहा हूँ पहरवा नीचे गिर पड़ता हूँ मोगा सिंग तुम्हें गोला फैकने में महारत क्यों नहीं हासल है यह असान है तुम्हें सश्ती सहुरत ही मिलेगी तुम्हें उसे गोला फैकने की राई क्यों दी उसे उस रास्ते पर लाने का एक तरीका है बाहरी गोला जब पैर पर गिरेगा तो मोगा सिंग अस्पिताल में नजर आएगा एथलीट बंडे का भूस सिर पर से उतर जाएगा अब यहां के खोड़े हो उसकी चीक सुनने के लिए रमन ने मुझे नेक सला दी ती यह सच मुझे असान है अगली आती है नजम और टीवी रमन मैंने एक नजम लिखी है सुना हूँ अभी नहीं अंतरिक्ष आतराबट टीवी में एक फिल्म आने वाली है मैं उसे देखने जा रहा हूँ अरे अंतरिक्ष में तो आदमी अभी पहुँचा है शायर तो सद्य हो पहले चांद परोदर चुका था माफ करना यार खलीफा टीवी का यह प्रोग्राम में छोड़ना नहीं चाहता एक मामली टीवी प्रोग्राम के लिए उसने मेरी जजबाती नजम को ठुकरा दिया मैं अभी उसे प्रोग्राम नहीं देखने दूँगा कट एंटीना के टार काट दी है टीवी को लो जाएगा और वे जखमार का नजम सुनेगा आयायी मेरा पैर फिसर गया बढ़ाम रवन मैंने तुम्हारा एंटीना तार काटने छत पर गया था तुमने ऐसे ही तकलीफ की मेरे टीवी में पोर्टेवल एंटीना है उस जमाने में एंटीना हुआ करते थे हम तार हिलाला के सही करते थे एंटीने अगली आती है इंटर्विव सर्य पांसो रुपे का नजराना रखिए आपके दफ्तर में कलर्की जो पोस्ट खाली है उस पर मुझे रख लीजे रवन मैं एंटीना में तुमसे सबसे आसान सवाल पोछूँगा और तुम चुलनी जाओगे धन्यवाज सर दूसरे दिन रवन इंटर्विव के लिए अंदर आओ रवन बताओ सुबह सूरज किस तरफ से निकलता है शिवाले के मांग के पीछे से हाँ शिवाले का मंदर किस तरफ है राम लुभाया के घर के सामने आखरी चांज देता हूँ बताना रोम लुभाया ओ घर का शिवाले किस तरफ है आपने सामने अगली आती है लॉट्री का टिकेट रवान लगपती बननने का सुनैरी मोगा है एक रुपया तुम डालो एक मैं एक दुरुपय का टिकेट लेते है आपने ।िकेट दो रुपे ठीक है एक टिकेट देना मैं टिकेट रखता हूँ कर लोटरी का प्रणाम आने पर मिलेंगे बाहरे मैंने वो मोगा सिंग ने एक रुपया डाल कर लोटरी का टिकेट खईदा है कहा है टिकेट मोगा सिंग के पास तुम बुद्धू के बुद्धू रहे अरे नाम उसे कि यसके बाद टिकेट होगा तुम्हाई दोस्तने आधाए नाम देने से इंकार कर दिया तो जा उसे टिकेट लेकर आओ मोगा सिंग टिकेट में अपने पाश रहूंगा क्यों क्या तुम मेरा अथ्वार नहीं है अग्वागा तुम्हें मुझा पर सका है तुम भी वैमान हो हो सकते हो कि मोगा सेंग तुमने मुझे बमान का तुम्हाई दिल फरेव해 फरेवी में नहीं तुम्हों रमन तेरी एमाद धार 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 अगले दिन रामन लॉट्टी का परणाम निकला है हमारा इनाम निकला लोया टिकेट नहीं इससे तुमी रखो अगला आता है पत्रमितर्ता रे रामन क्या पढ़ रहे हो अपनी गर्फरेंड के प्रिंड प्र 네 गल्फरेंट तुम्हें कहा से मिल गई एक पत्रिगा के pen friend कॉलम से उसने उन लड़के लड़कियों के पते होते हैं जो दोस्ती करना चाहते हैं लेकिन लड़कियां अक्सा लड़कियों को ही friend बनाती है हाँ मैंने उस लड़की को यह नहीं बताया कि मैं आदमी हूँ मैंने अपने आपको लड़की बता कर उसे पत लिखे हैं और माई दोस्ती बढ़ गई है पोस्ट मैं लोग एक और चट्थी लगता है मेरी girlfriend की है वाँ उस लड़की ने मुझे शेयर के पास people के पेड़े मिलने के लिए बड़े खुशनस ही हो वह खड़ी मेरा इंतजार कर रही ह हो गई वह रही उसे बता दूंगा मैं लड़का हूं मैंने यह बताने के लिए तुम्हें बुलाया है कि मैं कोई लड़की नहीं हूं लड़का हूं ही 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 आजकल यह खेल आजकल Facebook और Instagram पर fake ID बना कर होता है आगे आती हैं अगली कॉमिक्स सारी दुनिया एक तरफ दीदी सीकान ताओ तुम भूके होगे कुछ खालो वा दीदी यह टोस्ट बरफी आमलेड वे लड़ड़ो बड़े स्वाधिस्ट हैं तुम मेरे नास्ता खा गए अब मैं क्या खाऊंगा जीजाजी आप ताजी हव अगे बढ़ते हैं बकडी और बिल्ली अपने कोट याड में पौधा लगा दूं बड़ा होगा तो खुप फूल आएंगे पौधा तो लग गया अब खीचने सीचने के लिए अंदर से पाई ले आओं अरे पीछे से तुलसी राम की बकडी मेरा पौधा चट कर गई तुल का हाणा जानवर पौधा खागए से मेरे के कसूर है अंधर से मुर्ग्यों के लिए दाना ले हूँ आओ रमन की बिल्ली मेरा चूजा खा गई तो मैघर जाना देना होगा कासार जाना जानवर हागई चूजा इसे मेरा के कसूर अगली आती गहनी अजीब मरीच क्रमन तव ओहो टेंपरेचर 115 डिगरी और धाड़ी नाड़ी की धरकन 150 डॉक्टर जल्दी चरिये मरीज का तापमान नाड़ी बहुत तेज हो गए हैं थर्मामीटर दो मैं खुद देखूंगा मरीज का टेंपरेचर और नाड़ी दोन नॉर्माल हैं मरीज की पत्नी आ गई मैंने तुमाई उसकी नाड़ी और टेंपरेचर तो बहुत उच्छे थे डॉक्टर ने देखे तो नॉर्मामीटर मुझे दो मैं देखती हो उसकी नाड़ी और धरकन टेंपरेचर नॉर्माल से काफी नीचे हैं अजीम वरीज हैं आप तो समझी गई होंगे क्या बात होई है कि ये ही अगली आती है भाएर कौन है क्यों ना रमन के साथ मजा किया जा या उसकी तरवाजे घंटी बजाते हैं गया अरे भाहर तो कोई नहीं है फिर घंटी बज़े ट्रेन ट्रेन बहार कोई नजर नहीं आ रहा कोई परशान करने के लिए घंटी बज़ा रहा है शेरू यही रहो अगर कोई घंटी बज़ा है तो इस सबक से बहा देना प्रेन ट्रेन भावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावा खेर कर वापस पड़ोसी के बाद भेज देंगे, हाँ भै छेद में गया, छेद पर इट रख दिया है, भै इदर नहीं आएगा, तुलसी राग के घर, चुवा फिर आ गया, इसे भी रमन के घर वापस भेज देते हैं, कैसे बेजोगे दिवार के छेद पर तो इट रख दिय है, चुवा रमारी पचड़ गया है, रमन की तरफ की खड़की का रोशन दन खुला है, ठट, चलो चुवे की परशानी तो हलोई, टाक का, ही ही, अगला आता है रल्दू का उधार, रल्दू बहुत दिनों बात देखे, कहां जा रहे हो, यार रमन बड़ी कड़की के दिन है, मैं तुमारे पास 10 रुप उधार लेने आ रहता, 10 रुपे, हाँ मैं तुमको लोटा दूँगा, लेकिन कब, देखो मैं जाधेर का उधार नहीं करता, मैं तुम्हें रकम एक घंटे बाद ही लोटा दूँगा, एक घंटे बाद, यह लोट दस रुपे, धन्यवाद, लेकिन रलदू, एक घंटे बाद, तुमारे पास पैसे आएंगे कहां से, मैं किसी दूसरे दोस्त से 20 रुपे उधार मागने जा रहा हूँ, मिल गए, तो उसमें दस तुमें दे दूँगा, ही ही, दोस्तों, यह शानदा अटामेंट कॉमिक्स रुमन की, यही समापत होती है, कॉमिक्स आपको कैसी रही हैं, बताईएगा, चैनल पर फर्स्ट आम आया है, तो चैनल को सबिस्क्राइब कर लिए, ऐसी ओसम कॉमिक्स के लिए, तो देखते रहिए, कॉमिक्स माइल लाइफ चैनल की, इंग्लेश कॉमिक्स, दो नई सब्ता, एक पत्र काया है, मुवी चित्रहार, दफा थीन ज़़ो, टामेंट कॉमिक्स विक्की आनंद का नया उपन नयाज करम राख, एसा सस्मेंस फुल ड्रामा जाबने पहले कभी नी पढ़ा होगा, विक्की आनंद करम राख, जासी उपन नयाज जाब की रातों की नीद उड़ा देगा, कि आनंद करना है उपन नयास मुल्जिम, मौत के सौदागर, देखते रहे हैं कॉमिक्स मैं लाइफ चैनल,